हेलो दोस्तों, welcome to SAS exam. दोस्तों, जैसे कि अपने OM PART-I की CHAPTER-1 की चर्चा कर रहे थे, तो दोस्तों अपनों ने कल इसके अंदर बहुत सारे टॉपिक अपनों ने डिस्कस किए और दोस्तों रूल नंबर 17 तक अपनों ने इसमें रिवाइज़ किया। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ओएम पार्ट जो है, OM PART-I और पार्ट 2 जो बुक है दोस्तों, उसके अंदर मैक्सिमम चीज़ें याद करने वाली हैं। ठीक है दोस्तों, कंसेप्चुअल बातें कम हैं, ठीक है, याद करने वाली है तो दोस्तों उनको याद कैसे करना है वो अपने अपने ट्रिक्स तैयार कर रहे हैं। ठीक है, और चीज़ों को दोस्तों एक साथ ला के उनको याद करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हर, हर चीज़ हमें याद होनी चाहिए और पुराना दोस्तों रिवाइज़ अपने करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों कल अपनों ने क्या पढ़ा था? सबसे पहले दोस्तों chief accounting authority, chief accounts officer, principal accounting officer, appropriation account कौन बनाता है दोस्तों, defence services, receipt and charges, MOD civil का दोस्तों कौन बनाता है अप्रोप्रिएशन अकाउंट। ठीक है, फर्स्ट पेज में ये डिस्कस किया था। दूसरे पेज में दोस्तों मैंने आपसे एक चार्ट के बारे में बात करी थी जिसके अंदर दोस्तों पे एंड अलाउंसेस, फंड और दोस्तों पेंशन था, किसका, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स का। ठीक है, दो नंबर पे अपनों ने ये बात करी। तीसरे नंबर पे दोस्तों मैंने आर्मी, नेवी, एयरफोर्स की कमांड्स के बारे में बात की, उनको मैप के जरिए याद करने की कोशिश की। और दोस्तों जो आर्मी के कमांड्स जो थी, जो मैप के अंदर मैंने लिखी थी, उससे रिलेटेड दोस्तों जो अपने प्रिंसिपल सी डी ए हैं, डिफेंस अकाउंटिंग सर्कल है, डी ए डी डिपार्टमेंट के, पी सी डी ए जो एस्टेब्लिशमेंट है, उनको याद करने की कोशिश की। ठीक है, तो दोस्तों आर्मी की कितनी कमांड थी, याद आया दोस्तों? आर्मी की दोस्तों 7 कमांड, जिसको 6+1 से मैं याद करता हूँ। एयरफोर्स की दोस्तों 7 कमांड, जिसको मैं 5 प्लस 1 प्लस 1 से याद करता हूँ। और नेवी की दोस्तों 3 कमांड। ठीक है, नेवी की दोस्तों आपको याद हो जाएगी मुंबई और सदन में दोस्तों कोची केरल और इधर दोस्तों विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में। ठीक है दोस्तों, एयरफोर्स की दोस्तों 5 प्लस 1 प्लस 1, एक मेंटेनेंस और एक ट्रेनिंग कमांड, 5 दोस्तों आपको याद हो जाएगी। एक दोस्तों याद रखने हैं, जो एयरफोर्स और नेवी की उनकी नॉर्दर्न में कोई कमांड नहीं है। ठीक है, बाकी दोस्तों 1 2 3 4 और 5, चारों तो कोने हो गए, तीन तो कोने हो गए, एक सेंटर में हो गया, एक दोस्तों साउथ वेस्टर्न। ठीक है, साउथ वेस्टर्न हो जाएगी। इसमें दोस्तों गांधीनगर हो जाएगी गुजरात के अंदर। और दोस्तों जो आर्मी होगा, दोस्तों नजर आ रहा है आपको पिक्चर, ठीक है, आपने ढंग से पढ़ा होगा तो दोस्तों आपको पिक्चर याद आ रही होगी। ठीक है कि इधर तो दोस्तों उसमें तो क्या था, गांधीनगर था मैप के अंदर एयरफोर्स का, और इधर दोस्तों आर्मी के रिगार्डिंग उसमें क्या था मेरे भाइयों, क्या था मित्रों, याद करिए, जयपुर था दोस्तों राजस्थान का। ठीक है दोस्तों, और आर्मी के दोस्तों ऊपर northern, south, east, west, centre और साउथ वेस्टर्न कमांड, चार कोने हो गए चार, पांचवा दोस्तों सेंटर में और एक दोस्तों इधर साउथ वेस्टर्न कमांड था जयपुर। ठीक है, तो दोस्तों याद आ रहा है आपको। फिर क्या था, उधमपुर था, पूना था, कोलकाता था, इधर था चंडी मंदिर चंडीगढ़, और इधर क्या था दोस्तों जयपुर राजस्थान। सेंटर में क्या था दोस्तों लखनऊ यूपी। ठीक है, और एक ट्रेनिंग कमांड शिमला। और दोस्तों एयरफोर्स का जब आप देखोगे तो एयरफोर्स में क्या था, एयरफोर्स के अंदर दोस्तों नॉर्थ में कोई भी कमांड नहीं थी। ठीक है, तो नीचे थी सारी कमांडें। सेंटर में दोस्तों यहाँ क्या था, सेंट्रल कमांड लखनऊ यूपी, यहाँ दोस्तों इलाहाबाद आ जाएगा। ठीक है, ईस्टर्न कमांड दोस्तों इसमें क्या था, ईस्टर्न में था दोस्तों इसके अंदर कोलकाता, तो यहाँ जाएगा दोस्तों शिलोंग मेघालय। ठीक है, वेस्टर्न में क्या आ जाएगा दोस्तों, वेस्टर्न में दोस्तों नई दिल्ली आ जाएगा। और दोस्तों इसको ऐसे याद रख सकते हो क्योंकि एयरफोर्स के दोस्तों जो बहुत सारे ऑफिस हैं वो दिल्ली के अंदर है, तो वेस्टर्न कमांड दोस्तों दिल्ली को बना दिया गया। फिर दोस्तों साउथ वेस्ट उसमें क्या था जयपुर, यहाँ क्या आ जाएगा दोस्तों गांधीनगर गुजरात। इधर क्या था दोस्तों सदर्न कमांड पूना, और दोस्तों एयरफोर्स में थोड़ा सा नीचे खिसक जाओ तिरुवनंतपुरम आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, याद हुआ आपको। इसके बाद दोस्तों एक जो एम एन से याद किया था मेंटेनेंस कमांड नागपुर, और दोस्तों जो ट्रेनिंग कमांड थी दोस्तों वो मेरे बेंगलुरु। ठीक है, ट्रेनिंग होती है कंप्यूटर की बच्चों की, एयरफोर्स के बच्चों की, जो है बेंगलुरु में होती है। ठीक है, इन्हें भी मैंने आपको बता ही दिया। ठीक है, मुंबई, कोची और विशाखापट्टनम। तो याद हो रहा है ना दोस्तों आपको, सात सात तीन। देखो दोस्तों कमांड कितनी है एयरफोर्स और आर्मी की दोस्तों, सात सात कमांड है, और नेवी की कितनी कमांड है, तीन कमांड है। ठीक है, अब दोस्तों आर्मी की जो कमांड्स थी उनमें दोस्तों अपने जो रीजनल पीसीडीए और जो सीडीए हैं दोस्तों वो कैसे एस्टेब्लिशमेंट है। ठीक है, उसमें दोस्तों मैंने कोलकाता को हटा दिया था। ठीक है, कोलकाता को हटा दिया और दोस्तों बेंगलुरु जोड़ दिया। ठीक है, और दोस्तों ट्रेनिंग भी हट जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो मेरी जो है छः रीजनल सी पीसीडीए तैयार हो जाएंगे। ठीक है, एक दोस्तों जम्मू में हो जाएगा नॉर्दर्न कमांड, पूना में हो जाएगा, ठीक है, और दोस्तों जयपुर में हो जाएगा। लेफ्ट में दोस्तों जाओगे तो वेस्टर्न में आप चंडीगढ़ हो जाएगा। ठीक है, और ईस्टर्न में जाओगे तो दोस्तों ईस्टर्न में मेरे दोस्तों कोई भी नहीं है, कोलकाता, उसको रिप्लेसमेंट करके दोस्तों उन्होंने बेंगलुरु उसमें ऐड कर लिया। ठीक है, तो दोस्तों छः रीजनल पीसीडी पीसीडीए याद किए, और दोस्तों छः रीजनल सीडीए कैसे याद किए, मैप गो से, मैप मेरठ प पटना गो यानी गुवाहाटी। ठीक है, मैप जा रहा है वेस्ट से ईस्ट तक। और दोस्तों जो बाकी जो तीन बचे रीजनल सीडीए वो कैसे याद किया मैंने, जब सिकंदर चेन्नई गया। ठीक है, तीन वो याद हो गए। एक दोस्तों पीसीडीए ओ का फंक्शन हमने याद किया। ठीक है, ये दोस्तों याद हुआ आपको। आगे दोस्तों मैंने क्या पढ़ा, सीजीडीए की दोस्तों ड्यूटीज़ पढ़ी। सीजीडीए दोस्तों क्या करता है, एनुअल कंसोलिडेटेड दोस्तों जो बैलेंस अकाउंट है वो बनाता है। ठीक है, कुछ दोस्तों सब्सिडरी स्टेटमेंट बनाता है एप्रोप्रिएशन अकाउंट की। ठीक है, और दोस्तों क्या बनाता है, वार्षिक ऑडिट सर्टिफिकेट बनाता है जो फाइनेंशियल एडवाइजर को रेंडर करता है। इसके बाद दोस्तों सिविल एस्टीमेट का दोस्तों एप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाता है। और क्या करता है दोस्तों, स्टेटमेंट ऑफ सेंट्रल ट्रांजेक्शन बनाता है दोस्तों। ठीक है, ये सारी बातें उन्होंने सीजीडीए के बारे में डिस्कस करी। इसके बाद दोस्तों मैंने क्या डिस्कस किया आपसे पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद के बारे में दोस्तों। तो दोस्तों इसमें आपको मेनली तीन याद रखने हैं, क्या ये पेंशन सैंक्शन करता है, किस किस की करता है दोस्तों, एक तो डीएडी के स्टाफ की, एक दोस्तों डिफेंस सिविलियन की, और दोस्तों सैंक्शन करता है पेंशन की आर्मी के पर्सोनल्स की। ठीक है, समझ में आया। और दोस्तों इसमें आपको एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों क्या याद रखनी है, पीसीडीए पेंशन का खास जो काम है वो दोस्तों डीएडी के ऑफिसेस की स्टाफ की पे और टीए बिल्स की पोस्ट ऑडिट करता है। ठीक है, और दोस्तों इसके पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद के ऑफिसेस के स्टाफ की पे और टीए बिल्स की पोस्ट ऑडिट कौन करेगा दोस्तों, सीडीए पटना। और दोस्तों एग्जामिनर क्वेश्चन घुमा कैसे सकता है, सीडीए पटना के टीए और टीए और पे बिल्स की पोस्ट ऑडिट कौन करता है दोस्तों, वो करता है पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद। क्योंकि दोस्तों सीडीए पटना जो है वो तो ऑलरेडी डीएडी में काउंट हो ही रहा है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों मैंने क्या डिस्कस किया आपसे, C D P D Meerut, C D A P D Meerut. तो दोस्तों मैंने इसमें देखा कि जो पेंशन सैंक्शन हो गई पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद के द्वारा, तो दोस्तों उसको बंटवारे का भी काम करना है। तो दोस्तों बांटने का जो काम है वो करता है मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, C D A P D Meerut, C D A pension disbursement Meerut का काम है। तो उसके अंदर दोस्तों मेनली तिरसठ जो है डी पी डी ओज आते हैं। तिरसठ में से दोस्तों मैंने ऐसे याद करवाया आपको इक्यावन प्लस बारह, दोस्तों इक्यावन जो है वो तो C D A P D Meerut के डायरेक्ट कंट्रोल में है और दोस्तों जो बारह बचे वो सी डी ए चेन्नई के कंट्रोल में है। इसके बाद दोस्तों मैंने आपको क्या करवाया, C D A fund Meerut के बारे में अपनों ने बात करी, ठीक है। सी डी ए फंड मेरठ क्या करता है दोस्तों, जी पी एफ अकाउंट मेंटेन करता है। किसका करता है दोस्तों, डी ए डी के स्टाफ का, civilian personnel of the army, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों इसके अंदर दो तीन बातें थी, क्या बातें थी दोस्तों, एक तो दोस्तों जो ऑनरेरी कमीशनड जे सी ओज ओ आर हैं, ठीक है, और ऑनरेरी कमीशनड ऑफिसर्स लिखा हुआ है, ठीक है। जो दोस्तों पेंशन के टाइम जिनको ऑनरेरी उपाधि देके भेजा जाता है पेंशन, उनको दोस्तों बोलते हैं ऑनरेरी कमीशन ऑफिसर। एक तो उनका फंड मेंटेन करता है। दूसरा दोस्तों सिविलियन क्लर्क जो दोस्तों सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर थे, ये दोस्तों लाइन लिखी गई है उसी के अंदर वही बता रहा हूँ आपको, ठीक है। अब वर्तमान में है या नहीं है इसका अपने को कोई आइडिया नहीं है, कोई बुक में अमेंडमेंट नहीं है, ठीक है। तो सिविलियन क्लर्क दोस्तों जो सेकंड वर्ल्ड वार के टाइम पे थे उनको दिया जाता है। और दोस्तों जो जे सी ओ आर है जो सिविल डिपार्टमेंट को उधार दे दिया गए हैं, जो लेंट टू सिविल डिपार्टमेंट ऐसा लिखा हो, J C O R O R lent to the civil department their fund account maintain in the C D A fund Meerut, ठीक है, ये चीज़ है। और दोस्तों क्या था, प्रेसिडेंट के दोस्तों बॉडीगार्ड जो हैं, ठीक है, उनका जो फंड अकाउंट दोस्तों जो दिल्ली के अंदर है उनका भी मेंटेन होता है सी डी ए फंड मेरठ में, ठीक है दोस्तों। इतनी बातें अपनों ने डिस्कस करी थी। अब देखिए दोस्तों आपको याद हो रहा है ना दोस्तों, अपना जो सिलेबस है उसमें 80 से 90 परसेंट दोस्तों चीज़ें याद करने वाली है, ठीक है। हमें याद क्यों नहीं होती है, क्योंकि ये चीज़ें दोस्तों एक आगे पीछे बिखरी हुई है, ठीक है। अब ये देखिए दोस्तों पीसीडी न्यू दिल्ली का काम जो है तेरह चौदह बाईस और पैंतीस चार पेज पे दिया हुआ है, तो बच्चे कैसे इसको पढ़ लेंगे एक, एक जगह पे, ठीक है। तेरह पे जाओगे, चौदह पे जाओगे तो तेरह वाला भूल जाओगे, ये दोनों पढ़ लोगे, बाईस पे जाओगे तो ये दोनों भूल जाओगे, पैंतीस पे जाओगे तो ये तीनों भूल जाओगे, ठीक है। फिर वापस तेरह पे आओगे तो ये तीनों भूल जाओगे। तो इसलिए दोस्तों मैंने आपके लिए चीज़ें एक साथ इकट्ठी करी है, ठीक है दोस्तों। और आपको पुराना रिवाइज़ करता रहना है, ठीक है, आगे बढ़ने के साथ साथ, ताकि आपको चीज़ें एक बार में याद हो जाए, ठीक है। और दोस्तों ये काफ़ी लंबी रेस है, इसको दोस्तों डेली जैसे आप मंदिर में जाते हो, ठीक है, भगवान के आगे हाथ जोड़ते हो, दिया बत्ती करते हो, तो ये दोस्तों ये वही चीज़ है, ठीक है। आपको डेली इसको धोख लगानी पड़ेगी आपको, ठीक है। डेली आपको याद करना ही पड़ेगा, डेली आपको पढ़ना ही पड़ेगा अगर आपको आपका टारगेट अचीव करना है, ठीक है दोस्तों। मैं कोई झूठे वादे नहीं कर सकता कि आप महीने में चार दिन पढ़ लोगे तो आपका दोस्तों ऐसे इसका एग्जाम पास हो जाएगा। जैसे दोस्तों आप मंदिर जाते हो, जैसे दोस्तों सुबह उठ के खाना खाते हो, लंच करते हो, डिनर करते हो, वैसे दोस्तों आपको इन चीज़ों के साथ जुड़ा रहना है और दोस्तों इन चीज़ों को एक्सेप्ट करना है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज का टॉपिक अपने शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्या है, पीसीडीए न्यू दिल्ली के फंक्शन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। और दोस्तों जितने भी लेक्चर होंगे दोस्तों मैं पुराना आपको रिवाइज़ करवाता जाऊंगा ताकि वापस दोस्तों आपके ब्रशअप हो जाए, माइंड के अंदर रिकॉल हो जाए चीज़ें, ठीक है। तो देखिए दोस्तों सिविलियन स्टाफ जो है दोस्तों किसका, एमओडी का, आर्मी हेडक्वार्टर का, नेवल हेडक्वार्टर का और इंटर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन का, जो ओनली दिल्ली में काम करते हैं, का पे एंड अलाउंसेस, टीए और फंड अकाउंट डील करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों क्या बोल रहा है ध्यान से देखिए दोस्तों, पे एंड अलाउंसेस, टीए और फंड अकाउंट दोस्तों सिविलियन स्टाफ किसका, एमओडी का, आर्मी हेडक्वार्टर का, नेवी हेडक्वार्टर का और इंटर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन का, जो ओनली दिल्ली में काम करते हैं दोस्तों, उनका कौन मेंटेन करता है, पीसीडीए न्यू दिल्ली, ठीक है। और दोस्तों खास बात ध्यान रखने ना, जो ओनली दिल्ली वाले हैं दोस्तों उनके लिए ये बातें लागू होती है, क्योंकि दोस्तों पीसीडीए न्यू दिल्ली जो इकलौता ऑफिस है दोस्तों वो ट्राई सर्विसेज को रेंडर करता है सर्विसेज, ठीक है। अब दोस्तों ये चीज़ें अपने पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में दोस्तों और बहुत सारी बातें आती हैं कि सर पे एंड अलाउंसेज है दिल्ली के अलावा दोस्तों कौन करता है, ठीक है, टीए का अलाउंस का है दोस्तों, अलावा कौन करता है, फंड अकाउंट है, दिल्ली वालों का तो सिविलियन स्टाफ का ये कर रहा है, तो सीडीए फंड मेरठ भी तो कर रहा था, ठीक है, मेंटेन कर रहा था जीपीएफ अकाउंट सिविलियन का, आर्मी वालों का, तो वो कौन से थे। तो दोस्तों आप जो क्वेश्चन दोस्तों जो फ्रेम होते हैं, मैंने दोस्तों पिछले 25 साल के क्वेश्चन आपको करवाए हैं उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2022 तक ओ एम वन और ऑडिट कोड अकाउंट कोड के अंदर। तो दोस्तों मैंने एग्जामिनर की दोस्तों एक वहाँ पे चीज़ देखी है कि दोस्तों वो अपने आप को रिस्क में नहीं डाल रहा कभी भी। तो दोस्तों जो क्वेश्चन पूछेगा, जो क्वेश्चन फ्रेम होगा, तो वो बुक की एज it is line, जो एज it is line लिखी हुई है दोस्तों, वहाँ से वो क्वेश्चन पूछ लेगा। ठीक है, जैसे ये क्वेश्चन इसका दोस्तों एमसीक्यू बनाते हैं, आप बोलते हो कि एमसीक्यू कैसे बनते हैं, इसको दोस्तों ढक लेता हूँ मैं। वर्क रिलेटिंग टू, ढकने की जरूरत नहीं है, work relating to payment of foreign contract कौन करता है, इसको ढक लेता हूँ। Work relating to payment of foreign contract कौन करता है, ये सवाल दोस्तों आपके पेपर में पूछा जाएगा, तो दोस्तों आपको आंसर देना है पीसीडी न्यू दिल्ली। ठीक है, या दोस्तों ये क्या कर देगा, फॉरेन से कुछ सामान मंगाया उसकी पेमेंट कौन कर देगा, तो दोस्तों ये शब्द देगा वो। ठीक है, और तो दोस्तों क्योंकि फंड अकाउंट दोस्तों दिल्ली वालों का तो पीसीडी न्यू दिल्ली कर रहा है, और दोस्तों आप पूछोगे तो जीपीएफ अकाउंट है सिविलियन ऑफ द आर्मी, तो वो सीडीए फंड मेरठ कर रहा था। ठीक है, तो दोस्तों आपको याद रखना है ओनली दिल्ली वालों आएगा तो पीसीडी न्यू दिल्ली आपको टिक करना है। ठीक है, बाकी के लिए दोस्तों अलग अलग जो नियम अपने इस चैप्टर में डिस्कस किए हैं या करेंगे उसके बारे में आपको बता दिया जाएगा। ठीक है, आगे चलिए दोस्तों, work relating to payment of foreign contract. दोस्तों विदेशों से कोई भी अपने कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उसका दोस्तों पेमेंट जो होगा वो पीसीडी न्यू दिल्ली करेगा। एक दोस्तों सवाल पूछा जाता है रशिया से इंपोर्टेड टैंक जो है उनका कौन करता है, ठीक है, उसका भी दोस्तों पीसीडी न्यू दिल्ली करता है। Payments for purchases made by army purchase organisation, दोस्तों जो आर्मी परचेज ऑर्गेनाइजेशन है एक जो आर्मी के लिए सामान खरीदती है उसकी पेमेंट भी दोस्तों हमारा डिपार्टमेंट ही करता है। ठीक है, तो क्या करता है दोस्तों, जो आर्मी परचेज ऑर्गेनाइजेशन ने सामान परचेज किया उसकी पेमेंट करेगा। Work relating to London current account, दोस्तों लंदन करंट अकाउंट के बारे में जब भी बात आ जाएगी दोस्तों आपके, तो आपको पीसीडी न्यू दिल्ली टिक करना है। Pay and allowance T A fund account Delhi वालों का, इसका civilian staff, MOD, army headquarter, navy headquarter, ISO जो दिल्ली में काम करते हैं, समझ में आया। पेमेंट फॉर फॉरेन कॉन्ट्रैक्ट की आर्मी परचेज ऑर्गेनाइजेशन कुछ करती है, लंदन करंट अकाउंट दोस्तों उससे वर्क रिलेटिंग। और दोस्तों दो ऑफिस हैं इसके जुरिडिक्शन में, जो पीसीडी न्यू दिल्ली है दोस्तों इसके जुरिडिक्शन में दो ऑफिस हैं, एक तो है दोस्तों account office DAD MOD civil New Delhi, दूसरा है दोस्तों accounts office department of defence supplies New Delhi. ठीक है, ये दो ऑफिस हैं दोस्तों, आपको एक सर श्रीनगर से आपको इनको याद रखना है। और दोस्तों क्या है, maintenance of PF accounts in respect of group A B C officer. ठीक है दोस्तों, इनका पीएफ अकाउंट भी ये मेंटेन करता है। ठीक है, समझ में आया दोस्तों। आगे चलिए, आगे देखिए दोस्तों, जल्दी से देखते हैं अपने इनका काम। A O D A D M O D civil New Delhi है जो दोस्तों, उनका क्या काम है, responsible for payment of bills relating to salaries T A D and miscellaneous claim of personnel of the M O D. M O D के दोस्तों जो पर्सोनल है दोस्तों, दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है ना दोस्तों, जो दिल्ली के अंदर जो ऑफिस है उससे रिलेटेड सारे काम जब भी आ जाए आपको नई दिल्ली टिक करके आ जाना है। ठीक है, ट्राई सर्विसेज से रिलेटेड थोड़ी कुछ बातें आ जाए तो दोस्तों आपको एमओडी जो पीसीडी न्यू दिल्ली है वो टिक करके आ जाना है। ठीक है, एमओडी के दोस्तों पर्सोनल है दोस्तों, उनके जो बिल्स रिलेटेड है सैलरी से टीएडीए के, वो भी पीसीडी न्यू दिल्ली करता है। Proper maintenance of GP fund account in respect of officer and staff belong to group A plus B plus C born on MOD. ठीक है दोस्तों, एमओडी के दोस्तों एबीसी के ग्रुप के स्टाफ, उसका जीपी फंड अकाउंट, ठीक है, उसको मेंटेन करना। और दोस्तों जो डेपुटेशन या फॉरेन सर्विसेज पे है मिनिस्ट्री से, ठीक है, तो उसका भी दोस्तों पीसीडीए न्यू दिल्ली करे। एक दोस्तों मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ, मान लो आपको तुक्का लगाना पड़ जाए तो दोस्तों born on ministry, born on ministry, born on the ministry of defence, born on the ministry of defence, ठीक है, army headquarter, navy headquarter, air force headquarter के शब्द दोस्तों आपको देखने को मिल जाए। एग्जाम में आपको तुक्का लगाना हो तो दोस्तों पीसीडीए न्यू दिल्ली मार करके आ जाना, ठीक है, वो दोस्तों आपका 95 परसेंट, नाइन्टी एट परसेंट चांस है कि आपका वो सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों मिनिस्ट्री से रिलेटेड सारे काम पीसीडीए न्यू दिल्ली तो करेगा जहाँ वहाँ पे जो वर्किंग हो रही है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, क्योंकि ये ऑफिस दोस्तों वहाँ पे नज़दीक है, ठीक है, तो उनको कुछ भी डिस्क्रिपेंसीज होगी, कुछ भी उनको अपडेट करवाने होंगे रिकॉर्ड्स, कुछ भी प्रॉब्लम आएगी तो वो ईजिली जाके कंसल्ट करके ये चीज़ें कर सकते हैं। आगे देखिए दोस्तों, settlement of transaction with ministry department on cash basis. दोस्तों दूसरी मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट को दोस्तों अपने कुछ कैश बेसिस पे पैसे दे के कुछ लेन देन करते हैं, ठीक है, थ्रू चेक या जिस भी माध्यम से, मतलब कैश बेसिस पैसा देना है, तो वो दोस्तों कौन करता है, पीसीडीए न्यू दिल्ली। कुछ डिपार्टमेंट है दोस्तों, चार या पांच डिपार्टमेंट हैं, चार हैं, रेलवे, पोस्टल का, ठीक है, इनको दोस्तों अपने क्या करते हैं, सेटलमेंट अकाउंट के जरिए अपने उनको जो अकाउंट है वो मेंटेन करते हैं, ठीक है, उनको अपने पैसा नहीं देते, बुक डेबिट हो जाता है उनका, ठीक है। आगे देखिए, payment of loan to defence PSU. दोस्तों जो लोन लिया है डिफेंस पीएसयू ने, उनके लोन की पेमेंट भी दोस्तों अपने पीसीडीए न्यू दिल्ली करता है। दोस्तों बहुत सारे फंक्शन हैं, ठीक है, कल इसको वापस रिवाइज करेंगे तो दोस्तों आपको और रिवाइज हो जाएगा। AO department of defence supplies New Delhi. दोस्तों दूसरा जो ऑफिस था वो क्या करता है, work of payment of defence supply contract, ठीक है। आगे दोस्तों नोट सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। आप दोस्तों खुद से भी कोई चीज़ें पढ़ रहे हो, मान लो कोई भी बुक आपने स्टार्ट कर रखी है, ऑडिट कोड, अकाउंट कोड, तो दोस्तों एक चीज़ आपको उसमें याद रखनी है, जो दोस्तों नोट दिए गए हैं पैरा से, दोस्तों मैंने 25 साल के सवाल, आप 25 साल के आपको दोस्तों क्वेश्चन सॉल्व करवाए हैं एमसीक्यू और डिस्क्रिप्टिव, तो दोस्तों मैंने एक चीज़ उसमें जो ऑब्जर्व की है वो क्या है दोस्तों, मैंने जो एनालिसिस किया है दोस्तों, जो नोट से रिलेटेड दोस्तों आपके पास 10 से 20 परसेंट सवाल नोट जो दिए गए हैं इससे पूछे जाएंगे और 20 परसेंट से ज़्यादा भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है, मे बी पच्चीस परसेंट या तीस परसेंट सवाल, मान लो सौ सवाल आए तो तीस सवाल जो नोट हैं इनमें पूछे जाएंगे और ओनली आप नोट भी पढ़ के चले जाओगे तो आपके तीस परसेंट सवाल सही होने के चांसेस हैं। आगे देखिए दोस्तों, PCDA New Delhi responsible for all bills pertain to civilians serving in three services. दोस्तों जो पीसीडीए न्यू दिल्ली है वो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, फॉर ऑल बिल्स, सभी बिल्स के लिए जो परटेन करते हैं किससे, civilians serving in the three services. दोस्तों थ्री सर्विसेज वर्ड आ गया, मिनिस्ट्री शब्द आ गया, बोर्न ऑन मिनिस्ट्री आ गया, ठीक है, तो पीसीडीए न्यू दिल्ली आंसर है। दोस्तों थ्री सर्विसेज कौन सी, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के दोस्तों सिविलियन है, उनके दोस्तों सभी बिल कौन करता है, PCD New Delhi. Headquarter and maintenance of their PF account, ठीक है, थ्री सर्विस और हेडक्वार्टर और दोस्तों मेंटेन करते हैं उनके पीएफ अकाउंट को पीसीडीए न्यू दिल्ली, ठीक है, समझ में आया दोस्तों। आगे चलते हैं और देखिए दोस्तों कंक्लूजन में इससे क्या निकलता है पीसीडीए न्यू दिल्ली से अपने को। दोस्तों जब भी सवाल में दिल्ली में वर्किंग की बात हो तो पीसीडीए न्यू दिल्ली आंसर हो सकता है, ये दोस्तों तुक्का स्ट्रेटजी है, ठीक है। फैक्ट भी आपको बता दी दोस्तों, तुक्का मारने की भी ट्रिक आपको बता दी, ठीक है। और दोस्तों दस पेज से दोस्तों ये देखिए एक दो तीन चार पेज से दोस्तों आपके पास डेटा भी एक जगह कंसोलिडेट कर दिया, ठीक है। दोस्तों अब कुछ बाकी नहीं रहा पीसीडीए न्यू दिल्ली में, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, पीसीडीए ओ पूना। दोस्तों ये पेज नंबर उन्नीस और पेज नंबर चौबीस पे इसके बारे में डिस्कस किया हुआ है।
ठीक है, इसके अंदर क्या था दोस्तों, क्या करता है ये pay and provident account fund account of the army officers का मेंटेन करता है। दोस्तों ये लाइन आपको यहाँ याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये मैंने आपको ऑलरेडी चार्ट में बता रखी है। ठीक है, चार्ट में जाके देखोगे तो ये चीज़ आपको मिल जाएगी। ठीक है, आगे क्या करता है दोस्तों, pay accounts of civilian officers serving in the field areas are maintained and paid promptly and correctly. दोस्तों जो सिविलियन ऑफिसर्स हैं जो फील्ड एरिया में सर्व कर रहे हैं, ठीक है, आर्मी ऑफिसर्स के साथ, ये बात लिखी नहीं हुई लेकिन सवाल ऐसे पूछा जाता है दोस्तों आपसे। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया बहुत बार। Pay accounts of civilian officer serving in the field areas with army, navy और air force are made paid and are maintained paid promptly and correctly by which office, PCDO Poona. ठीक है, ये बहुत बार पूछा गया दोस्तों। ठीक है, तो सवाल क्या है दोस्तों, सिविलियन ऑफिसर है जो फील्ड एरिया में सर्व कर रहा है उसका पे अकाउंट कौन मेंटेन करता है दोस्तों? तो दोस्तों इसका जो है कौन मेंटेन करेगा दोस्तों इसका पे अकाउंट, पीसीडीओ पूना। ये तो दोस्तों सवाल दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, आज आप एज ए स्टूडेंट दोस्तों इसको किस नज़र से देखते हो? ठीक है, सिविलियन ऑफिसर की बात आ गई, इसमें बता दिया pay account PCDO Poona discuss करता है, इसका मेंटेन करता है। तो दोस्तों आपके दिमाग में एक चीज़ और आएगी कि भैया सिविलियन ऑफिसर्स का फंड कौन मेंटेन करता है। ठीक है, एक सवाल दोस्तों आपके दिमाग में ये भी आएगा, अगर ये फील्ड एरिया में नहीं है तो इसका पे एंड अकाउंट कौन मेंटेन करेगा। ठीक है, माँ बात तो ये है ना कि दोस्तों फील्ड एरिया के अंदर है, क्योंकि पीसीडीओ पूना तो रिस्पॉन्सिबल है आर्मी ऑफिसर्स के लिए। तो दोस्तों ये सवाल आपके दिमाग में आने चाहिए अगर आप एक अच्छे स्टूडेंट हो और आप लर्निंग की दृष्टि से दोस्तों इन चीज़ों को देखते हो। ठीक है, तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ क्या हो सकता है इसका। ठीक है, सिविलियंस की बात हो रही है तो दोस्तों अगर दिल्ली की बात हो तो पीसीडीओ न्यू दिल्ली आ सकता है। सिविलियंस की बात हो रही है दोस्तों, अगर डीएडी स्टाफ की बात हो रही है तो सीडीए फंड मेरठ आएगा। ठीक है, क्योंकि सीडीए फंड मेरठ जो दोस्तों डीएडी स्टाफ की बात करते हैं, डीएडी के स्टाफ का दोस्तों कोई सिविलियन ऑफिसर है तो उसका फंड की बात होगी सीडीए फंड मेरठ। ठीक है, अगर कोई तीसरे प्रकार का सिविलियन है ऑफिसर किसी और ऑर्गेनाइजेशन से, मान लो एमईएस से है, किसी और से है, ठीक है, तो दोस्तों उसका कंसर्न्ड जो रीजन, उसका रीजनल ऑफिसर है, उसका पे अकाउंट ऑफिस है दोस्तों, वो मेंटेन करेगा। ठीक है, आगे चलिए दोस्तों, अगर ये फील्ड एरिया में नहीं है तो इसका पे अकाउंट कौन मेंटेन करेगा, तो दोस्तों इसका कंसर्न्ड फॉर्मेशन का पे सेक्शन करेगा। ठीक है, वो जिस फॉर्मेशन से दोस्तों बिलोंग करता है और वो दोस्तों सिविलियन ऑफिसर है, ठीक है, तो दोस्तों उसका फंड, उसका पे अकाउंट्स कौन मेंटेन करेगा दोस्तों, उसका कंसर्न्ड फॉर्मेशन का पे सेक्शन, उसका कंसर्न फॉर्मेशन का दोस्तों ऑफिस करेगा। ठीक है, अब मान लो देखिए दोस्तों अपने कोई भी ग्रेफ पर्सनल पर्सनल का एग्जांपल ले लो, ठीक है, जनरल रिजर्व इंजीनियर फोर्स जो है, ठीक है, उनका दोस्तों कोई सिविलियन ऑफिसर फील्ड में काम कर रहा है, तो दोस्तों उसका ग्रेफ का दोस्तों पीएओ जो ऑफिस है ग्रेफ से रिलेटेड दोस्तों वो उसका पे अकाउंट मेंटेन करेगा। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। ये देखिए maintain D S O P F defence services officers provident fund account of army officer दोस्तों कौन मेंटेन करता है, पीसीडीओ। बाकी के लिए दोस्तों चार्ट देखें और ये बात भी चार्ट में लिखी गई है दोस्तों, आपको चार्ट जो बता दिया उससे दोस्तों बहुत चीज़ें सॉल्व हो गई आपके लिए। ठीक है, तो उसको देखते रहिए, रिवाइज करते रहिए, प्रिंट आउट निकाल के रूम में चिपका लीजिए और डेली उसको देखते रहिए। ठीक है, responsible for audit and clearance of field cashier cash account. दोस्तों जो फील्ड के अंदर कैशियर होता है, रोकड़िया होता है, जो फील्ड के अंदर दोस्तों पैसे का डिसबर्समेंट करता है, जहाँ पे कोई बैंक ब्रांच, कोई ट्रेजरी, कोई दोस्तों किसी भी प्रकार की सुविधा नहीं है, तो दोस्तों उसके रिस्पॉन्सिबल है ऑडिट और क्लियरेंस के लिए कैश अकाउंट का दोस्तों पीसीडीओ है। ठीक है, आगे चलिए दोस्तों पीसीडीए बी आर न्यू दिल्ली पे बात करते हैं दोस्तों।
चौदह, चौबीस और तैंतीस, ये पेज नंबर है। GPF account of their defence civilian. दोस्तों क्या था कि जो civilian personnel of the army थे दोस्तों, उनका तो मेंटेन करता है सीडीए फंड मेरठ, ठीक है। और दोस्तों बाकियों के जो बचा दोस्तों उनका करता है उनका फंक्शनल कंट्रोलर। तो ये बात दोस्तों पेज नंबर चौदह पे साफ साफ लिखी गई है, ठीक है। दोस्तों जो सीडीए फंड मेरठ है दोस्तों, उसमें लिखा हुआ है कि जो डिफेंस सिविलियन है दोस्तों, उनका दोस्तों civilian personnel of the army और दोस्तों जो staff of the defence account department है वो दोस्तों मेंटेन करता है सीडीए फंड मेरठ, ठीक है। और दोस्तों जो अदर का जो जीपीएफ अकाउंट है अदर डिफेंस सिविलियंस का, वो दोस्तों करता है उनका रिजल्टेड फंक्शनल कंट्रोलर, ठीक है। समझ में आया दोस्तों, जैसे इसका पीसीडीए बीआर का। और दोस्तों मान लो कोई और एग्जांपल लो दोस्तों, मान लो नेवी के डिफेंस सिविलियन है, ठीक है, नेवी के सिविलियन है, उनका दोस्तों पीसीडी नेवी करेगा, ठीक है। समझ में आ रहा है दोस्तों। जैसे आरएनडी के दोस्तों कोई भी मान लो डिफेंस सिविलियन है, उनका करेगा दोस्तों पीसीडीए आरएनडी, ठीक है। तो दोस्तों पर्टिकुलर कोई सर्विस से रिलेटेड अगर आपसे कोई बात पूछ लेगा, ठीक है, GPF account of the defence civilians related to the border road are maintained by which organisation, PCD BR New Delhi, ठीक है। दोस्तों आपको याद रखना है only CDA fund Meerut का दोस्तों फंक्शन, जो फंड किसका मेंटेन करता है, ठीक है। उससे अलावा दोस्तों कुछ भी आ जाए तो दोस्तों उससे कंसर्न्ड ऑर्गेनाइजेशन मेंशन हो तो वो आंसर आपको टिक करना है, ठीक है। समझ में आया दोस्तों। तो देखिए क्या है GPF account of their defence civilian. अगला है render assistance to director general border road. PCD BR New Delhi क्या करता है दोस्तों, इसको सहायता प्रदान करता है डीजीबीआर को, इसको डीजीबीआर बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, डायरेक्टर जनरल बॉर्डर रोड। तो बॉर्डर रोड जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका जो हेड है, ठीक है, काफ़ी बड़ी पोस्ट रहती है ये। अगला देखिए दोस्तों maintenance of pay account of GREF personnel. दोस्तों जो ग्रेफ पर्सनल है जनरल रिजर्व इंजीनियर फोर्स, वो दोस्तों उनका पे अकाउंट जो मेंटेन करता है पीसीडी बीआर न्यू दिल्ली, ठीक है। आगे दोस्तों इनका पीएफ अकाउंट है दोस्तों ग्रेफ पर्सनल का, वो भी यही मेंटेन करता है। आगे चलिए दोस्तों, आगे देखिए दोस्तों पीसीडीए एयरफोर्स देहरादून और पीसीडीए एयरफोर्स नई दिल्ली के बारे में बात करेंगे, ठीक है। बुक्स के अंदर दोस्तों सभी जगह इसको सीडीए एयरफोर्स नई दिल्ली दिया हुआ है, तो आप अपनी अपनी किताबें उठाएँ और दोस्तों जहाँ जहाँ पे इसके बारे में मेंशन है उसको पी और लगा दीजिए आगे पीसीडीए एयरफोर्स नई दिल्ली, ठीक है। तो दोस्तों इसकी इन्फॉर्मेशन 12 पेज पे, 13 पेज पे, 14 पेज पे, 19 पेज पे, 25 पेज पे और 34 पेज पे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः पेज पे दोस्तों इनके बारे में अलग अलग सूचनाएँ दी गई है, ठीक है। तो दोस्तों उन सभी को मैंने एक जगह इकट्ठा किया और जो काम किया आपकी, ठीक है। तो देखिए क्या है, PCDA air force Dehradun, PCDA air force New Delhi, pay accounts of officer and airman maintained by the AFCAO New Delhi, chart में मिल जाएगा। PCDA Dehradun cover all commands and field area. दोस्तों जो देहरादून का पीसीडीए है वो सारी कमांड्स और सारी एरियाज़ को, सारी कमांड्स और सारे एरियाज़ को, फील्ड एरियाज़ को कवर करता है PCDA air force Dehradun. PCDA air force Dehradun दोस्तों सारी कमांड्स को इंडिया के अंदर जितनी भी एयरफोर्स की कमांड्स है, कितनी कमांड है दोस्तों, सात है। कैसे याद करता हूँ, पाँच प्लस एक प्लस एक के जरिए मैं याद करता हूँ, ठीक है। सात कमांड है, पाँच प्लस एक प्लस एक के जरिए मैं याद करता हूँ। इन सारी कमांड्स का दोस्तों कवर ऑल कमांड्स और फील्ड एरिया को, उससे रिलेटेड दोस्तों सारे काम जो हैं पीसीडीए एयरफोर्स देहरादून करता है, ठीक है। समझ में आ रहा है मेरे भाइयों, समझ में आ रहा है मेरे मित्रों। आगे देखिए दोस्तों पीसीडी एयरफोर्स नई दिल्ली जो है वो क्या करेगा दोस्तों, कवर करेगा सभी यूनिट्स को जो लोकेटेड है दिल्ली के अंदर, और दोस्तों किसको इंक्लूड किया है, एयर हेडक्वार्टर को। समझ में आ रहा है दोस्तों, बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं दोस्तों, और बहुत ईजी ईजी बातें हैं। पीसीडी एयरफोर्स देहरादून की बात आएगी तो सारी कमांड और फील्ड एरिया को कवर करेगा। पीसीडी एयरफोर्स नई दिल्ली की बात आएगी तो सारी units located in Delhi including air headquarter के बारे में डिस्कस करेगा। और दोस्तों कई हिंदी मीडियम बच्चों की शिकायत रहती है कि सर हिंदी में बताओ। अरे भाइयों इसको मैं क्या हिंदी में लिखूँ, पीसीडीए एयरफोर्स देहरादून को, इसको आप लिख लो रक्षा लेखा, पीसीडीए को क्या बोलते हैं हिंदी में मुझे भी नहीं पता। पी रक्षा लेखा प्रधान नियंत्रक और वायुसेना और देहरादून, इसको हिंदी में लिख लो। Cover all commands and field area, इसको क्या लिखोगे, सभी कमांड्स को कवर करता है तथा फील्ड एरिया को हिंदी में क्या बोलेंगे, क्षेत्रीय क्षेत्र को करता है, ठीक है। तो दोस्तों इंग्लिश और हिंदी में कोई फ़र्क नहीं है दोस्तों, जैसे मैथमेटिक्स आप करते हो, आपने कभी करी होगी तो इंग्लिश और हिंदी में दोस्तों मैथमेटिक्स में कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। जोड़ घटाव गुणा भाग को एडिशन सब्सट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन और डिविडेशन बोलते हैं, ठीक है। कोई भी समीकरण आ गई तो उसको इक्वेशन बोल देंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये सब चीज़ें दोस्तों टफ नहीं है, आप हिंदी का उसमें मत सोचो कि हिंदी में बुक नहीं है, हिंदी में नोट्स नहीं है। मैं आपको बाइलिंगुअल पढ़ा रहा हूँ, नोट्स भी अपने दोस्तों बाइलिंगुअल है। देहरादून को हिंदी लिखा है, नागपुर को हिंदी लिखा है, ब्रांच को ब्रांच लिखा है, ठीक है। तो उस चक्करों में आप मत पढ़ो, अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, ठीक है। That is better for you. आगे देखिए दोस्तों क्या है, एक दोस्तों इसका ऑफिस जो है J C D air force Delhi cantt, वो दोस्तों सैंक्शन करता है पेंशन की आर एयरमैन और ऑफिसर की। ये दोस्तों आपको चार्ट में मिल जाएगा, ये बात आपको चार्ट में मिल जाएगी, ठीक है। आगे दोस्तों क्या है, P C D air force ये क्या करता है दोस्तों, to ensure that pay and P F accounts in the in respect of officers, airmen and civilians are correctly maintained by the AFCAO. ठीक है दोस्तों, क्या है, to ensure that PCDA air force क्या करता है दोस्तों, to ensure that pay and PF account in respect of officers, airmen and civilians are correctly maintained by the AFCAO. ठीक है, अब दोस्तों खास बात आपको क्या मिलेगी इसके अंदर, कुछ बच्चे जो बहुत अटेंटिव होकर सुनते हैं बातें, वो दोस्तों यहाँ पे क्या पाएंगे कि मैंने यहाँ पे किसी भी शहर का नाम नहीं लिखा, ना तो मैंने देहरादून लिखा, ना मैंने दिल्ली का लिखा, ठीक है। तो दोस्तों ये क्या कंट्रोवर्शियल बात नहीं हो गई, ठीक है। तो दोस्तों आपके पेपर के अंदर भी ऐसी ही कंट्रोवर्शियल बात पूछी गई थी, ठीक है। तो दोस्तों उसके अंदर जो पेपर था, लेटेस्ट ही पेपर था दोस्तों, ज़्यादा पुराना पेपर नहीं था, उसके अंदर ये पूछा गया था, ये same line they the, to ensure that pay and PF account in respect of officers, airmen और civilian are correctly maintained by which office of the air force. तो दोस्तों आंसर था C D A air force, ठीक है। आप दोस्तों उस नज़र से देखो कि उस टाइम ये सी डी ए था तो दोस्तों C D A air force New Delhi आ जाएगा, ठीक है। पहला रीज़न दोस्तों मेरे पास नई दिल्ली लिखने का ये है, ठीक है। दूसरा रीज़न दोस्तों मेरे पास अफकाओ जो है वो दिल्ली में है, तो मेरे पास दोस्तों पीसीडी एयरफोर्स नई दिल्ली का लिखने का रीज़न है। लेकिन दोस्तों जो सीजीडीए की वेबसाइट पे पेपर है वो दोस्तों उसके अंदर नई दिल्ली नहीं लिखा गया है, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद रखना है पीसीडी एयरफोर्स नई दिल्ली जो है पे और PF account officers airman civilian का करेक्टली मेंटेन बाय एएफओ उसकी दोस्तों इंश्योर करता है, मतलब उसकी ऑडिट करता है, ठीक है। समझ में आ रहा है दोस्तों आपको। आगे चलिए मित्रों क्या है, पीसीडी एयरफोर्स देहरादून जो है दोस्तों उसके अंडर में एक ब्रांच है जेसीडी एयरफोर्स नागपुर, और दोस्तों पीसीडी एयरफोर्स नई दिल्ली जो है उसके अंडर भी एक ब्रांच है डीसीडी एयरफोर्स नई दिल्ली, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं, इसके बारे में कुछ देखते हैं।
तो दोस्तों जे सी डी एयरफोर्स जो नागपुर है दोस्तों, नागपुर के अंदर दोस्तों मैंने एक चीज़ आपको याद करवाई थी जब एयरफोर्स की कमांड अपनों ने पढ़ी थी पाँच प्लस एक प्लस एक, तो इसके अंदर दोस्तों एक ट्रेनिंग थी और एक दोस्तों मेंटेनेंस कमांड थी। मेंटेनेंस जो कमांड थी दोस्तों M N M N maintenance command कहाँ थी दोस्तों? नागपुर में। ट्रेनिंग कमांड कहाँ थी दोस्तों? बेंगलुरु में। दोस्तों ये चीज़ें भूलनी नहीं है, आपको बार बार रिवाइज करवा रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाओ। अब भी एग्जाम में गलत करके आओ, गलत करके आ जाओगे तो दोस्तों मतलब इसका मतलब आप अटेंटिव होकर सुन नहीं रहे। ठीक है, मेंटेनेंस कमांड कहाँ है दोस्तों? नागपुर के अंदर है। ठीक है, तो headquarter maintenance command Nagpur, headquarter training command Bengaluru, इसका पूछ लिया दोस्तों बेंगलुरु का। ठीक है दोस्तों, सदर्न एयर जो कमांड है, सदर्न की दोस्तों एयर कमांड कहाँ है? तिरुवनंतपुरम केरल में। ठीक है, तिरुवनंतपुरम केरल में। केरल में तो दोस्तों इनसे रिलेटेड ऑडिट, पेमेंट, अकाउंटिंग और फाइनेंशियल एडवाइस का काम कौन करता है दोस्तों? जेसीडीए एयरफोर्स नागपुर। ठीक है, जो किसके अंडर में आता है दोस्तों? पीसीडीए एयरफोर्स देहरादून। दोस्तों खास वो देखो दो, दोस्तों चीज़ें कैसे इंटरकनेक्टेड है। दोस्तों जब मैंने पीसीडीए एयरफोर्स देहरादून की बात की तो दोस्तों मैंने इसको बताया कि ये ऑल इंडिया की सभी कमांड्स और फील्ड एरियाज़ को कमांड्स तथा फील्ड एरियाज़ को सर्विसेज रेंडर करता है। तो दोस्तों कमांड्स और फील्ड एरियाज़ की बात आएगी तो दोस्तों जो एयरफोर्स की जो नागपुर की जो कमांड है दोस्तों, मेंटेनेंस कमांड है, उसके अंदर दोस्तों एक ऑफिस बना दिया जेसीडीए एयरफोर्स नागपुर। ठीक है, क्योंकि दोस्तों हर जो बात, हर जो चीज़ें हैं दोस्तों, पीसीडीए एयरफोर्स जो है दोस्तों, जो देहरादून के अंदर सिचुएटेड है, वो नागपुर के लोगों का, बेंगलुरु के लोगों का और दोस्तों साउथ की जो एयर कमांड है तिरुवनंतपुरम केरल वाले लोगों का, इनके साथ दोस्तों कॉरेस्पॉन्डेंस करना इनका टफ पड़ जाता है। इसलिए दोस्तों क्या किया मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने, जो एयर से रिलेटेड एक और ऑफिस खोल दिया जेसीडीए एयरफोर्स नागपुर। ठीक है दोस्तों, कंसेप्चुअल बात है ये। ठीक है, इसको खोल दिया, इसके इसको खोलने का पर्पज़ था दोस्तों इन तीनों चीज़ों को, यहाँ पे जो लोग रहते हैं एयरफोर्स के, यहाँ पे जो पर्सोनल रहते हैं एयरफोर्स के, उनको चीज़ें रेंडर करना, उनको सर्विसेज प्रदान करना। ठीक है, कौन कौन सी ऑडिट, अकाउंटिंग, पेमेंट और फाइनेंशियल एडवाइस जो हमारा डीएडी डिपार्टमेंट करता है। ठीक है, तो यहाँ पे जेसीडी एयरफोर्स नागपुर खोल दिया अपना ऑफिस। ठीक है, headquarter maintenance command Nagpur, training command Bengaluru, one plus one ये हो गया। एक दोस्तों साउथ की जो एक इसमें से और निकाल लो साउथ की एयर कमांड। ठीक है, और दोस्तों DCDA air force new Delhi क्या करता है दोस्तों, ऑडिट करता है, एक नंबर बात classification under proper head of accounts of receipts and expenditure, दूसरी बात ये करता है। ठीक है, ऑडिट करता है, एक करता है दोस्तों classification under proper head of accounts of receipt and expenditure. ठीक है दोस्तों, classification of under proper head का मतलब है दोस्तों classification under proper head, classification का मतलब होता है दोस्तों वर्गीकरण। वर्गीकरण, वर्गीकरण दोस्तों क्या होता है, चीज़ों को दोस्तों अपनी अपनी जगह पे पहुंचाना। ठीक है, मतलब प्रॉपर हेड के अंदर उनको पहुंचाना। प्रॉपर हेड दोस्तों किसमें बनते हैं, पंचिंग मीडिया के अंदर दोस्तों, समझ में आ रहा है ना दोस्तों, चीज़ें आपस में इंटरकनेक्टेड है। ठीक है, ध्यान से सुनिए। ऑडिट करता है classification under proper head of accounts of receipt and expenditure, जितना रिसिप्ट हुआ और एक्सपेंडिचर हुआ। ठीक है, किसका, पे एंड अलाउंसेस का, पे एंड अलाउंसेस का दोस्तों क्लासिफिकेशन करता है अंडर प्रॉपर हेड। ठीक है, रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर किसका दोस्तों, एयरफोर्स के ऑफिसर, एयरमैन, एनसी, एनसी मतलब नॉन कॉम्बैटेंट बोलते हैं। ठीक है, और सिविलियन दोस्तों A B C D group के एटसेट्रा को। और दोस्तों क्या करता है, scale audit of air force officers और सिविलियन।
और दोस्तों ये किसके अंदर काम करता है? पीसीडीए एयरफोर्स नई दिल्ली के अंदर में ये काम करता है। तो दोस्तों मेनली जो दिल्ली का रीजन है उसको दोस्तों पीसीडीए न्यू दिल्ली अपने ऊपर थोड़ा सा बर्डन हटाने के लिए एक और ऑफिस खोल दिया, डीसीडीए एयरफोर्स नई दिल्ली, ठीक है। पीसीडीए एयरफोर्स देहरादून ने एक ऑफिस खोल दिया अपना बर्डन हटाने के लिए, जेसीडीए एयरफोर्स नई दिल्ली, जो दोस्तों इनकी एक मेंटेनेंस कमांड और दोस्तों ट्रेनिंग कमांड जो है दोनों एक एक ले ली, और दोस्तों साउथ की एयर कमांड ले ली, जेसीडी एयरफोर्स नागपुर दे दिया, और दोस्तों डीसीडीए एयरफोर्स ने नई दिल्ली जो है वो पीसीडीए एयरफोर्स नई दिल्ली के अंडर में दे दिया, ठीक है, ताकि ये ये सारे काम कर सके, ठीक है। अब दोस्तों सवाल ये पैदा होता है, अगर क्वेश्चन के अंदर डीसीडी एयरफोर्स नई दिल्ली नहीं दिया हो और ये चीज़ें पूछ ले, ठीक है, क्वेश्चन आ जाए दोस्तों नॉन कॉम्बेटेंट का पे एंड अलाउंसेस का proper audit classification under proper head कौन सा ऑफिस करता है, और दोस्तों ये ऑप्शन में नहीं दिया हो तो आपको पीसीडी न्यू दिल्ली टिक करना है, ठीक है। बाकी करेगा नहीं एग्जामिनर ऐसा, क्योंकि to the point to the line वो क्वेश्चन पूछता है, वरना आपको अगर ऐसा पूछेगा और कंट्रोवर्सी है क्वेश्चन के अंदर तो आपको दोस्तों उसको बोनस नंबर देने पड़ेंगे। जैसा कि अपने क्लर्क से ऑडिटर जो एग्जाम हुआ था 2018, उसके अंदर दोस्तों छः छः नंबर लोगों को बोनस मिले हैं, तीन क्वेश्चन के, तीन एमसीक्यूज़ के, ठीक है। रिवाइज रिजल्ट उसमें पब्लिश हुआ था दोस्तों, ये याद हुआ। अगला देखिए दोस्तों क्या करता है, scale audit of air force officer civilian officer. Scale audit क्या है दोस्तों, जो एक्चुअल स्ट्रेंथ है दोस्तों और दोस्तों जो नॉमिनल रोल है उनके अंदर दोस्तों उनको मिलान करना, उनकी स्ट्रेंथ को चेक करना। स्केल ऑडिट दोस्तों आपको जब भी दिमाग में आ जाए, S for scale, S for strength, strength check करना, ठीक है, उसको बोलते हैं दोस्तों स्केल ऑडिट। और बहुत बार पूछा गया, 10 से 15 बार इसके बारे में पूछा गया, स्केल ऑडिट आर्मी ऑफिसर की क्या होती है, ठीक है, आर्मी से रिलेटेड पूछा गया। तो दोस्तों क्या है कि जो नॉमिनल रोल है दोस्तों हेडक्वार्टर ऑफिस में और दोस्तों जो यूनिट के अंदर एक्चुअली स्ट्रेंथ है, ठीक है, उन दोनों को वो मैच करते हैं, ठीक है, कहीं डिफी तो नहीं है और कहीं सरप्लस तो नहीं है, उसको बोलते हैं स्केल ऑडिट, ठीक है, स्केलिंग कर रहे हैं वो, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं। तो दोस्तों आगे जाने से पहले कल जो दोस्तों एक मैंने ये वीडियो अपलोड किया था दोस्तों इसका, तो उसके अंदर दोस्तों कुछ डाउट मेरे से पूछे थे, कुछ मैसेज आए थे कि सर आपने पेंसिल से कुछ लिख रखा था, ठीक है, तीसरी या चौथी स्लाइड पे। तो दोस्तों पेंसिल से मैंने ये लिख रखा था यहाँ पे। तो दोस्तों ये जब ये नोट्स में मेंटेन कर रहा था तो इसके अंदर दोस्तों मैंने क्या देखा कि लखनऊ, पूना, बेंगलुरु और मेरठ है दोस्तों, वहाँ पे दोस्तों आर टी सीज़ हैं, ठीक है, सारी अपनी रीजनल ट्रेनिंग सेंटर इन चारों में, ठीक है, ये एक सीक्वेंस में बन गए मेरठ, बेंगलुरु, पूना और लखनऊ, ठीक है। और दोस्तों इसमें एक कोलकाता ऐड कर दो, और दोस्तों एक N A D F M add कर दो पूना वाली, और दोस्तों इसको एक डिफेंस पेंशन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो इलाहाबाद के अंदर वो ऐड कर दो, ठीक है। तो दोस्तों ये कंबाइन हो जाएगी चीज़ें। और दोस्तों इसके अंदर दो जो है रीजनल स्टडी सेंटर अगर मुंबई और चेन्नई वाले इंक्लूड कर दोगे तो ये दोस्तों टोटल जो अपने ट्रेनिंग डिवीजन है दोस्तों पूरे सी जी डी ऑफिस का, वो दोस्तों इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। क्या है दोस्तों, पाँच आर टी सी है, कहाँ कहाँ पे, बेंगलुरु, पूना, कोलकाता, लखनऊ और मेरठ में, ठीक है। कहाँ है दोस्तों एक बार और बताता हूँ आपको, बेंगलुरु, पूना, कोलकाता, लखनऊ और मेरठ। जैसे याद कर लो, लखनऊ, पूना, बेंगलुरु, मेरठ और कोलकाता, पाँच तो आर टी सी, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। एक N A D F M है दोस्तों, national academy of defence finance management Poona में एक दोस्तों पेंशन के लिए स्पेशल एक आर टी सी है, आर टी सी बोल दो मतलब एक इंस्टीट्यूट बोल दो, डिफेंस पेंशन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। और दोस्तों जो रीजनल स्टडी सेंटर है दो, ठीक है, कौन कौन से, चेन्नई और मुंबई के अंदर। टोटल कितने हो गए, पाँच तो आर टी सी हो गई, ठीक है, एक दोस्तों N A D F M हो गया, एक दोस्तों डी पी टी आई हो गया और दो रीजनल स्टडी सेंटर हो गए, ठीक है, ये मैंने बताया था उसमें, ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं रैप अप करते हैं, आगे जो है नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया है, ठीक है। लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों इन चीज़ों को बार बार रिवीजन करते रहें। तो दोस्तों चैप्टर वन है जो ओ एम वन का, दोस्तों इसमें अपनी पूरी ताकत लगा देंगे इसको याद करने के लिए। दोस्तों बाकी जो इसके चैप्टर बचेंगे दस बारह चैप्टर हैं, वो दोस्तों जितनी ताकत आपको इनको याद करने में लगेगी उन सभी को याद करने में ताकत सेम लगेगी, ठीक है। एक तरफ ओ एम वन का चैप्टर वन है और दोस्तों इसके बाकी दस चैप्टर हैं, ठीक है। कवर अपने सारे ही करेंगे, शॉर्ट ट्रिक देखेंगे दोस्तों, लेकिन आपको इस पर ज़्यादा ध्यान देना क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, ठीक है दोस्तों। Thanks for watching, video को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Have a good day.